Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
जय हिंद, मैं ललित खत्री और कोरोना महामारी के दौरान MTTV India पर आपका स्वागत है। हम इस समय आपके लिए कोरोना महामारी से जुड़ी तमाम महत्वपूर्ण जानकारियां लेकर आ रहे हैं। दुनिया भर में फैल रही कोरोना वायरस महामारी से बचाव के अभियान में सोशल मीडिया भी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। कोरोना वायरस का प्रकोप बढ़ने के साथ ही सोशल मीडिया पर कई लोग जागरूक करने का काम भी कर रहे हैं। अलग-अलग सरकारी, निजी, सामाजिक सेवा से जुड़े संस्थान कोरोना से सावधानी से संबंधित मैसेज भेजकर जनता को जागरूक करने का अपना कार्य कर रहे हैं। हाल ही में माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर ने भी कोरोना वायरस से जुड़ी गलत खबरों पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। इसके अलावा फेसबुक ने भी गलत विज्ञापनों को अपनी साइट से हटा दिया है, परंतु इसी के साथ कुछ शरारती तत्वों द्वारा कुछ अफवाहों से संबंधित मैसेजेस भी सोशल मीडिया पर खूब प्रसारित किए जा रहे हैं और सोशल मीडिया उपयोगकर्ताओं द्वारा इन फर्जी मैसेजेस को भी सच समझकर आगे फॉरवर्ड किया जा रहा है। कुछ दिन पहले ऐसे ही एक ऑडियो मैसेज को व्हाट्सएप ग्रुपों में भेजा जा रहा था, जिसमें दो लोग आपस में बात कर रहे थे और WHO का नाम लेकर गलत और भ्रामक सूचनाओं को फैला रहे थे। उन पर कानूनी कार्रवाई शुरू हो चुकी है। ऐसे में अब सरकार भी सोशल मीडिया के माध्यम से लोगों को जागरूक कर रही है। इन्हीं अफवाहों की रोकथाम के लिए और सही और सटीक जानकारी आप लोगों तक पहुंचाने के लिए WHO, प्रेस इंफॉर्मेशन ऑफ ब्यूरो और भारत सरकार द्वारा लोकप्रिय इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप पर कोरोना वायरस हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है। ये ऑटोमेटेड व्हाट्सएप नंबर है जिन पर आप संबंधित जानकारियां प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा फर्जी जानकारियों और मैसेजेस को भी आप इन व्हाट्सएप नंबर पर साझा कर सकते हैं। आप इन नंबरों को सेव कर सकते हैं और सही और सटीक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का नंबर है प्लस चार एक सात नौ आठ नौ तीन एक आठ नौ दो। इसके अलावा दूसरा नंबर है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो का आठ सात नौ नौ सात एक एक दो पाँच नौ और तीसरा नंबर है माई गॉव इंडिया की ट्विटर हैंडल से जारी किया हुआ, जो है नौ शून्य एक तीन एक पाँच एक पाँच एक पाँच। चलिए अब आपको बताते हैं कि कोरोना वायरस को लेकर जारी किए गए इन व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर का उपयोग करना कैसे है। आपको जो व्हाट्सएप नंबर दिए गए हैं इन नंबर्स को सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेव करना है। सेव करने के बाद केवल इस नंबर पर हाई लिखकर मैसेज करना है। इसके बाद आपके पास तुरंत एक मैसेज आएगा जिसमें आपको कुछ अलग-अलग ऑप्शंस मिलेंगे। उनमें से किसी भी एक ऑप्शन को टाइप करें और उसे सेंड कर दें। इसके बाद आपको कोरोना वायरस से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त हो जाएगी। उदाहरण के तौर पर अगर आप ए टाइप करते हैं, भेजते हैं तो उसमें आपको इस वायरस से जुड़े लक्षणों से जुड़ी जानकारियां मुहैया कराई जाएगी।
आपको बता दें कि सरकार ने केवल वाट्सएप्प हेल्पलाइन नंबर ही जारी नहीं किया है, बल्कि कोरोना वायरस के लिए देश भर में टोल फ्री नंबर एक शून्य सात पाँच भी जारी किया है। इसके अलावा नेशनल हेल्पलाइन नंबर नौ एक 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 दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छः भी जारी किया गया है। वहीं सरकार ने लोगों को सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए एक हेल्पलाइन जीमेल आईडी की भी सुविधा पेश करी है। अगर आप कोरोना वायरस से जुड़ी कोई भी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो N C O V dot two zero one nine at the rate Gmail dot com पर मेल भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप MTTV India के व्हाट्सएप नंबर eight eight seven five three four five three four पर भी किसी फर्जी खबर की सूचना कर सकते हैं। साथ ही MTTV India भी आपसे अनुरोध करता है कि किसी भी तरह की सूचना को अन्य को फॉरवर्ड करने से पूर्व उसकी सत्यता की जांच अवश्य कर लें, अन्यथा आप पर भी कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। सावधान रहें, सुरक्षित रहें, खुद को बचाएं, दूसरों को भी।
नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। नमस्कार, मैं हूं अमिताभ बच्चन। देखिए, हम सब मिलकर नोवल कोरोना वायरस या कोविड 19 को फैलने से रोक सकते हैं। इसके लिए हमें बचाव के कुछ तरीके अपनाने होंगे। खांसते या छींकते समय हमेशा अपने मुंह को रुमाल से या टिश्यू से ढकें। इस्तेमाल किए हुए टिश्यू को तुरंत ढक्कनदार कचरे के डब्बे में डाल दें। अपनी आंख, नाक और मुंह को हाथ से न छुएं। आप अपने हाथों को समय-समय पर साबुन और पानी से लगभग 20 सेकंड तक धोएं। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत, तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छः। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।